कि नमस्कार सागत याप कचन संदेश टाइंस में मैं हूं महक और आज हम फिर बेसिक सिच्छा परिशत के ऑफिस के सामने आकर खड़े हुचुके हैं और यहां पर लोग बैटे हुए यहां प्रदेशन करें जानते हैं कि आरक्षर का मुद्दा है अर्चन घुटाला हुआ है 27 परसेंट जो कि अधिकार प्राप्त है वो ना देकर 3.86 परसेंट मिला है यह बात हम नहीं कह रहे हैं यह बात कागजी है रब्मानी राश्री पिछला आयोग ने यह बात माना है और उसने 29 अप्रैल को अपनी अंत्रीम रिपोर्ट लगा दी है इस मामले में कि नहीं ओवीशियों के साथ है घुटाला हुआ है और उन्होंने यह माना है कि हमें 27 की जगह 3.86 परसेंट और यसी को 21 की जगह 16.86 पर लहेंगे तक हमें अलभा हमारा अधिकार नहीं जाता हम घर जाने को त्याइए Kenton आथीकारी क्यांत की और मुणिक क्रसिश की लाठी चार्ज की गई है, हमारे कई साथ ही यहां तक मुझे भी चोट आई है, कई साथ नों को चोट लगी हुई है, उसका बकाइदा हम लोगे पास सब के पास सबूत है, एक मित्र को तो हमारे इसी में चोट लगी है, पट्टी बंदी है उनको, उनका मेडिकल रिपोर्ट लगी हम लोगे पास है, कितने जिन से बैठे हुए हैं? बाइस तारीक से बैठे हो गया है हम लोगे अब यहीं मान है कि सरकार हमारा हमें आरक्षन पूरा दे, अगर जब तक आरक्षन हमारा पूरा नहीं होता है, तब तक हम यहां अनवरत धरने पर बैठे रहेंगे, और देसंबर से पूरे प्रदेश में आरक्षन महा घोटाला रथ निकाला जाएगा, जिसमें OVCFC सभी खातियों को जगत किया जाएगा, कि OVCFC भाई हो, क्या करोगे अपने बच्चों को उपड़ा के, जब तुम्हारा सम्म्धान प्रदत अधिकार तुम्हें नहीं दिया जा रहा है, क्या करोगे तुम, तुम्हारे बच्चों को नोक्री नहीं दी जा रही है, तुम्हारे बच्चे होगे हैं, फिर भी तुम्हारे हद पर डागा डाला जा रहा है, और OVCFC के नुमाइंदे जो इस सरकार में बेटे हुए हैं, वो सर्फ हम लोगों पर लाट्मि मिलती है, आसवासन मिलता है, आज हम दो साल से मानसिक पीडा से भुजब रहे हैं, क्या सरकार की ये चिंता नहीं है, जब हमार सरकार को हमें चिंता होती है, हमें सरकार की चंता थी, हमने बोट किया है, आप अकेले किसी एक बर्ग बिशेश से सक्ता में नहीं आ रहे हैं, आप अगर हमारा ध्यान नहीं रखेंगे, तो जिस पर कार आप सक्ता में आए हैं, उसी तरह जे ओवी सी असी समझ, आपको सक्ता से बेदखल करने का काम करेगा. इस आप सक्ते हैं कि लोग यहां पर काफी जादा गुषसे में हैं सर्कार को लें कर, तो हम लोगो ने पिल लाखने से बात कर देеспतिकों इनकर प्लिए प्यास किया था, तो हम लोगोंने बताया कि पुछावर राश्ष्घी पिषवर आयोग ने अपनी रिपोर्ट में बता प्रशासन को सबको बता देना चाहता हूँ कि हम लोगों की परिच्छा ना ले हम लोग लगातार अभी आपी मांगे करें एक साल से लड़ाई लड़ा हैं कोड से भी लड़ा रहे हैं और यहां भी मंस्रीयों से अधिकारियों सबसे मिल रहे हैं हमाई पास आडर भी है लेकिन इसके बाबजी भी न्या नहीं दिया जा रहा है और यहां पर मैडम बताई आप भी बाइसारीश से भी बैठे हुए हैं हम लोग सब लोग अपने परिव हैं कौलिफाई कराएं तब ही उनको योग टीचर नहीं मिलें बस उनको यह कहना था योग यूपी में योग नहीं अरे योग सब यहां देखें सब योगी बैठे हुए हैं और हम लोग यह लड़ाई लड़ा हैं धरने बैठके कि हमको टीचर बनना रिटी आचिका के जव राज्य द्वारा किये गए कथनों के अनुसार अनारक्षित शेनी के उम्मिद्वारों के लिए कट आफ अंग सरसर दशमलव एक एक था जबकि यह अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए चांचर दशमलव साथ तीन था और अनुसुचित जाती के लिए या 61 लव शून एक था राज्य का यह कथन फिर से भ्रामक है और चैन प्रक्रिया में आरश्य नीती के कारेंवियन में विसंगतियों को दरशाता है आरश्य के अनुसार ओविसी उमिद्वारों की कुल संक्या 79,000 रिक्तियों की कुल सीटों का 27 प्रतिशत होगी यानि 18,598 सीटें ओविसी उमिद्वारों के लिए होंगी लेकिन राज्य द्वारा किये गए कट ओफ प्रतिशत के आधार पर इस गर्णा के अनुसार कुल सीटें ओविसी उमिद्वारों के लिए 2637 है आयोग के समक्ष राज्य का उत्तर विरोधा भासों से भरा है और यह संदे और अनुमानों पर अधारित है वर्तमान चेन प्रक्रिया में आरशन नियमों को कैसे और किस तरह से लागू किया गया है या दिखाने में राज्य विफल रहा है चात्र ही तो काहनन हुआ तो हूं गाए कातर विफल विफल मंगल मेरी पूरी हो तो आप देशके लोग पिसले कई दिलों से दोरने पर बैट रहे हैं बाई सारिक से बतारे कि दोरने पर बैट रहे हैं और इनकी मान सरकार से कि 99 अजाल सीटों में इनका अरफ़र दिया जाए इसलिए लोग लगातार धर्मा का दर्जन कर रहे हैं आप देख सकते हैं लोगों को उनका हाथ मिलने की सरकार कम सिकर उनकी बाते सने सामने आए कि आझ को आप दीटर का थे लोगों की सर्वादित